हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं best video camera for wedding videography, यानी शादी के लिए एक best camcorder कौन सा आज के रेट में हो सकता है, उसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। क्योंकि काफी दिनों से आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि एक बेस्ट वीडियो कैमरे के बारे में बताइए, शादी विवाह का वीडियो शूट करना है, उसके लिए आज के रेट में कौन सा कैमरा सही होगा। क्योंकि जब भी आप कैमरे के बारे में सोचते हैं शादी विवाह के लिए, तो इतने सारे मॉडल्स आपके सामने आ जाते हैं कि आप पूरा का पूरा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैं रिसर्च करके लेकर के आया हूं जो बेस्ट कैमरा आपके लिए हो सकता है, खास करके मैरिज पार्टी के लिए। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और वीडियो को प्लीज लाइक कर दें, क्योंकि वीडियो बहुत ही आपके काम की होने वाली है। तो आइए हम समझते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि इसके अंदर जो भी हम वीडियो कैमरा लिए हुए हैं वो सारा का सारा सोनी का लिए हुए हैं, क्योंकि वीडियो कैमरा में सोनी का बहुत ही ज्यादा क्रेज है और ये सारे के सारे मॉडल्स आज के रेट में मार्केट में बहुत ही ज्यादा चल रहे हैं और जिनका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है वही मैं लेकर के आया हूं, जिससे लोग बिल्कुल भी सेटिस्फाइड हैं। और वीडियोस को लंबी ना करते हुए बहुत ज्यादा डिटेल्स में ना जाएं, जो भी मैं मॉडल्स बताने वाला हूं उन सबका डिटेल्स रिव्यू जो है आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। डिटेल्स देखना है तो आप उसका पर्सनल रिव्यू देख सकते हैं, पूरी डिटेल्स मिल जाएगी। लेकिन आज के रेट में कौन सा खरीदना चाहिए आपके बजट के हिसाब से, उस पर हम बात कर लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं स्टार्टिंग से। सबसे कम बजट में, जिनका बजट बहुत ही कम है, यानी कि 18-20 हजार के आसपास बजट है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में आज भी लोग जो है शादी विवाह में हैंडीकैम को यूज करते हुए देखे जाते हैं, क्योंकि बजट कम होता है, वीडियोग्राफर का भी बजट कम होता है और कस्टमर का भी बजट कम होता है। तो दोनों को ही मैनेज करने के लिए अगर आपका बजट कम है तो आपको जो कैमरा लेना चाहिए हैंडीकैम लेना होगा, और वो कैमरा है सोनी का सोनी सी एक्स फोर जीरो फाइव। यह इस बजट का ही बीस हजार के आसपास में आपको मिल जाएगा। इस बजट का बहुत ही शानदार कैमरा है। इसके अंदर थर्टी एक्स ऑप्टिकल जूम आपको मिल जाता है, वन थर्ड सेंसर जाइस का लेंस मिल जाता है इसके अंदर। जाइस चूंकि सोनी जाइस का ही लेंस यूज करती है अपने सारे बेस्ट कैमरेज के अंदर, तो इसका परफॉर्मेंस बहुत ही गजब होता है। इस कैमरे के अंदर पी रिकॉर्डिंग होती है, जो वीडियो फॉर्मेट आपके मोबाइल को भी सपोर्ट करेगा, यानी कि इसकी जो वीडियो है इस वीडियो को आप अपने मोबाइल में लेकर के एडिटिंग्स वगैरह भी कर सकते हैं, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फॉर्मेट करेगा और जो वीडियो है उसे एम पी फोर में जनरेट करके ये देता है। तो इसलिए ये बहुत ही बेस्ट कैमरा हो सकता है आपके लिए। इसके साथ ही 9.2 मेगापिक्सल का स्टिल फोटोग्राफी करके देगा आपको।
इसके अंदर एक्सटर्नल माइक आप नहीं लगा सकते हैं, यानी कि ऑडियो के लिए आपको इसका जो इनबिल्ट माइक है उसी से आपको काम चलाना होगा। बैटरी बैकअप की बात करें तो डेढ़ से दो घंटे इसका बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है आराम से। बाकी अधिक बैकअप के लिए इसकी जो बैटरी है बिल्कुल आसानी से आपको हर मार्केट में मिल जाता है या फिर ऑनलाइन भी मिल जाता है। आप बिल्कुल इजीली आप जो है उसको बाय कर सकते हैं। चार्जर के साथ आप उसको लेकर के अलग से जो है आप चार्ज करके आप इसको यूज कर सकते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन ये कैमरा सिर्फ फुल एचडी में रिकॉर्ड करेगा, टेन एट्टी पी पर ही रिकॉर्ड करेगा, ये फोर के नहीं है, ध्यान रखेंगे। इस बजट में आने वाले फोर के से काफी बेहतर ये फुल एचडी कैमरा हो सकता है, आप ध्यान रखें। इस बजट के आसपास का कोई भी आप फोर के कैमरे के पीछे ना पड़े, वो बिल्कुल भी आपका पैसा वेस्ट होगा। बजट कम है तो आप फुल एचडी का ये कैमरा आप बाय करें, आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। बस प्रॉब्लम थोड़ी सी ये है कि वन बाई थर्ड इंच का जो है इसका सेंसर साइज है, जिसकी वजह से लो लाइट परफॉर्मेंस थोड़ा सा वीक मिलता है। तो इसके लिए आपको लाइट की व्यवस्था थोड़ा सा ज्यादा करनी होगी, यानी आपको जो हाइलोजन वगैरह लगाना है वो थोड़ा सा हाई वाट को आपको यूज करना होगा। बाकी बहुत ही डिसेंट कैमरा है इस प्राइस का। उसके बाद की हम बात करते हैं कि हैंडीकैम के अंदर ही अगर आपको फोर के वीडियो रिकॉर्ड करना है तो जो मैं बताने वाला हूं one of the best camera हो सकता है। उसके लिए आपको अस्सी हजार रुपए के आसपास इन्वेस्ट करना होगा। अगर आपको फोर के एक्चुअल क्वालिटी चाहिए तो कम से कम आपको ये कैमरा बाय करना चाहिए। अस्सी से नब्बे हजार के बीच में ही ये वेरी कर रहा होता है। ऑफलाइन आप ट्राई करें, हर मार्केट में ये अवेलेबल है। और ये कैमरा है सोनी का ही ए एक्स फोर्टी थ्री। ये बड़ा ही फेमस कैमरा है, ये हैंडी कैम ही है, लेकिन ये फोर के में रिकॉर्ड करेगा। जाइस का ही हाई क्वालिटी का लेंस इसके अंदर लगा हुआ है और फुल एचडी के अंदर स्लो मोशन भी रिकॉर्ड करेगा। तो एक बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस वाला ये कैमरा आपके लिए हो सकता है। साथ ही साथ 16.6 मेगापिक्सल का स्टिल फोटोग्राफी के लिए जो है आप इसको यूज कर सकते हैं। 20x ऑप्टिकल जूम है और सबसे बड़ी बात इसके अंदर है कि इसके अंदर गिम्बल सिस्टम दिया हुआ है लेंस के अंदर, यानी कि हैंड हेल्ड अगर आप जो है वीडियोग्राफी कर रहे हैं तो इसके अंदर स्टेबलाइजेशन बहुत जबरदस्त होता है, क्योंकि इसके अंदर जो है आपको इनबिल्ट गिम्बल मिलता है जो लेंस के अंदर ही होता है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देता है। तो ये कैमरा कहीं ना कहीं आपके हैंड हेल्ड के लिए बहुत अच्छा साबित होता है। इसके अंदर बड़ी बैटरी मिलती है जिसका बैकअप दो घंटे से ऊपर होता है। उसके अलावा आप इसको डायरेक्ट डीसी से भी ऑपरेट कर सकते हैं, यानी अगर आप डायरेक्ट डीसी से ऑपरेट करते हैं तो पूरे 12-12 घंटे आप इसे परमानेंट रिकॉर्ड कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपको दिक्कत होने वाली नहीं है। और इसके अंदर खास बात है कि इसके अंदर आप जो है एक्सटर्नल माइक लगा सकते हैं। इसके अंदर पोर्ट है एक्सटर्नल माइक लगाने का। लेकिन इस कैमरे की एक और खास बात है कि इसके अंदर 5 चैनल सराउंडिंग साउंड वाला जो है माइक दिया हुआ है, जो रिकॉर्डिंग करेगा। बहुत बेहतरीन इसके अंदर माइक है 5 चैनल का, जो कि आपको बहुत ही बेस्ट रिकॉर्डिंग क्वालिटी देगा। तो एक्सटर्नल माइक भी लगा सकते हैं, बाकी इसका जो माइक है वो ऑलरेडी पावरफुल है।
तो अगर 4K में हैंडी कैम चाहिए तो आपको आंख बंद करके अगर आपका बजट 80 से नब्बे हजार के आसपास है तो इसे बाय कर लेना चाहिए। उसके बाद हम आ जाते हैं प्रोफेशनल कैमरे पर, यानी कि थोड़े से बड़े कैमरे पर। आजकल जो है गांव देहात में भी लोग जानने लगे हैं कि हैंडी कैम है तो इसको क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी, सभी को बड़ा बड़ा सा चाहिए होता है। तो बड़े कैमरे में अगर थोड़ा सा प्रोफेशनल में अगर आप आ जाते हैं तो हैंडी कैम से थोड़ा सा बड़ा, लेकिन ये हैंडी कैम नहीं है, ये प्रोफेशनल कैमकॉर्डर में आ जाता है। तो इसे अगर आप लेते हैं तो आप अपने कस्टमर पर शादी विवाह वगैरह में जाते हैं तो उस पर एक अच्छा इंप्रेशन जो है आपका बना रहेगा। उसके लिए सोनी का एम सी एट्टी एट बाय कर सकते हैं। ये फुल एच डी कैमरा है, प्रोफेशनल कैमरा है, लेकिन फुल एच डी कैमरा है। इसी प्राइस में अगर फोर के चाहिए तो आपको जो पिछला मैंने बताया कैमकॉर्डर हैंडी कैम वो बाय करना होगा, लेकिन प्रोफेशनल चाहिए तो आप एम सी एट्टी एट ले सकते हैं। ये प्रोफेशनल कैमरा है, थोड़ा सा बड़ा है, ये जो है पॉम में ही आएगा, लेकिन थोड़ा सा बड़ा है, प्रोफेशनल कैमरे की तरह दिखता है, लेकिन ये फुल एच डी है। सबसे खास बात इस कैमरे के अंदर ये है कि इसके अंदर वन इंच का सेंसर लगा हुआ है, और जो पिछला कैमरा हमने बताया वन बाई थर्ड इंच का उसके अंदर सेंसर लगा हुआ है, तो उससे कहीं ना कहीं बहुत ही ज्यादा इसके अंदर लो लाइट परफॉर्मेंस आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है, क्योंकि इसका सेंसर साइज जो है काफी बड़ा है, लो लाइट परफॉर्मेंस के लिए बहुत ज्यादा मायने रखेगा। और उसके बाद इस कैमरे की खास बात है कि इसके अंदर प्रोफेशनल हैंडल मिल जाता है, जिसके ऊपर आप एक्सएलआर माइक यूज कर सकते हैं, प्रोफेशनल माइक यूज कर सकते हैं, और हैंडल वगैरह लगा करके ये बिल्कुल प्रोफेशनल कैमरा ही दिखता है। लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि ये फुल एच डी एक अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड करके देगा। इसके अंदर भी बड़ी बैटरी मिलती है आपको, दो घंटे से ऊपर का बैकअप मिलता है, लेकिन इसको भी आप डीसी से चला सकते हैं। पूरा बारह घंटे अगर आपको रिकॉर्ड करना है तो इससे भी आप कर सकते हैं डायरेक्ट डीसी से कनेक्ट करने के बाद। बारह एक्स का ऑप्टिकल जूम मिल जाता है, जो कि आपके लिए बहुत है, इससे ज्यादा की जरूरत ही नहीं पड़ती है। और इसके अंदर खास बात है हाइब्रिड ऑटो फोकस मिलता है, यानी ऑटो फोकस ट्रैकिंग की सुविधा इसके अंदर है। ऑब्जेक्ट को ट्रैक भी करता है, फेस को भी ट्रैक करता है, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन इसके अंदर मिलता है। फुल एचडी के साथ एक प्रोफेशनल कैमरा आप इसको बाय कर सकते हैं। ये एम सी एट्टी एट भी जो है ये नब्बे हजार से ऊपर ही आजकल दिख रहा है, पंचानवे हजार एक लाख के अंदर अंदर दिख रहा है, लेकिन एक लाख के अंदर अंदर ही आपका बजट है, लेकिन आपको चाहिए बड़ा कैमरा। ये जो है आपके पॉम में सेट होगा, लेकिन आपको थोड़ा बड़ा कैमरा चाहिए, प्रोफेशनल कैमरा थोड़ा सा बड़ा चाहिए, क्योंकि दिखाना भी है तो प्रोफाइल थोड़ा सा बड़ा चाहिए। तो उसके लिए जो नेक्स्ट कैमरा है वो आपके लिए काफी बेस्ट होगा, और वो है सोनी का एन एक्स वन हंड्रेड। इसका साइज जो है बिल्कुल प्रोफेशनल है। एक बड़ा कैमरा शादी विवाह में जो लोग बड़ा सा कैमरा लेकर के जाते हैं वो साइज है, बहुत अच्छा कैमरा है अगर वन लाख के अंदर अंदर आपका बजट है। लेकिन ये भी उससे बड़ा है, अट्ठासी से बड़ा है, लेकिन ये भी फुल एच डी ही रिकॉर्ड करेगा, ये भी 4K नहीं है। इसके अंदर भी 1 इंच का सेंसर मिलता है, फुल एच डी 50 फ्रेम पर सेकंड में आप इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। बहुत ही स्मूथ वीडियो रिकॉर्ड करके देगा। कलर प्रोफाइल इसका बहुत अच्छा है, ऑलराउंडर कैमरा है, ड्यूअल एच डी कार्ड का स्लॉट मिलता है, अनलिमिटेड वीडियो इसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा प्रोफेशनल कैमरा है, यानी बहुत ही ज्यादा सिर्फ आपका वेडिंग वेडिंग का काम है और आप प्रोफेशनल दिखना चाहते हैं तो आपके लिए ये कैमरा बहुत अच्छा है, लेकिन सिर्फ फुल एच डी करेगा। तो प्रोफेशनल कैमरे में दो, अगर आपको थोड़ा सा कंपैक्ट चाहिए तो आप एम सी एट एट ले सकते हैं। अगर आप ट्रेवलिंग वगैरह भी ज्यादा करते हैं, थोड़ा सा आपको यूज एंड फ्रेंडली चाहिए, कंपैक्ट चाहिए तो एम सी एट्टी एट बिल्कुल आंख बंद करके ले सकते हैं। अगर आप सिर्फ वेडिंग वीडियोग्राफी करते हैं, थोड़ा सा बड़ा चाहिए तो आप बिल्कुल एन एक्स वन हंड्रेड की तरफ जा सकते हैं। यह आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। दोनों का प्राइस फीचर लगभग लगभग सेम है, सिर्फ जो है बॉडी प्रोफाइल का अंतर है। ये आप देख सकते हैं आपके हिसाब से आपको कौन सा सही रहेगा। तो ये तो रहा फुल एच डी में। अब इसी प्रोफाइल के अंदर अगर आपको 4K लेना है तो 4K के लिए आपको 1,20,000 से 1,30,000 के बीच में जो है आपको खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि ये हमेशा अप एंड डाउन होता रहता है। आप इसका प्राइस हमेशा ऑफलाइन ट्राई करें, ऑनलाइन जल्दी ये मिलते नहीं, मिलते भी हैं तो रेट का बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है। बेस्ट प्राइस आप जहां पर भी हैं वहां के किसी भी कंप्यूटर शॉप में या फिर जहां पर भी डिजिटल कैमरेज वगैरह का काम होता है वहां पर आप पता करें, वहां से बेस्ट रेट आपको मिल सकता है। तो 4K में अगर चाहिए तो आप सोनी का ही एन एक्स टू हंड्रेड ले सकते हैं। ये एन एक्स वन हंड्रेड का ही अपडेट वर्जन है। एन एक्स वन हंड्रेड के अंदर सिर्फ फुल एच डी है और एन एक्स टू हंड्रेड के अंदर 4K वीडियो रिकॉर्डिंग है। बाकी बॉडी प्रोफाइल बिल्कुल सेम होगा, ये भी बड़ा कैमरा है। अगर स्पेशल की बात करें कि इसके अलावा और स्पेशल क्या हुआ है तो 4K तो है ही है, उसके अलावा ग्रेट गामा ऑप्शन मिलता है जो कि इंडियन वेडिंग के हिसाब से कंपनी ने इसको ट्यून किया हुआ है, जिसकी वजह से कलर क्वालिटी बहुत ही ज्यादा जबरदस्त मिलता है। इसका सेचुरेशन बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि इंडियन वेडिंग में जो है रेड कलर ज्यादा इस्तेमाल होता है, दुल्हन वगैरह को रेड कलर ज्यादा लोग पहनाते हैं, तो रेड कलर को ध्यान में रखते हुए सेचुरेशन इसका ऐसा ट्यून किया गया है कि सेचुरेशन बहुत ही जबरदस्त दिखता है और जो भी आपके क्लाइंट है वो बिल्कुल भी खुश हो जाएंगे इसके कलर की क्वालिटी को देख करके, बिल्कुल मजा आ जाता है। तो ये कैमरा प्रोफेशनल में बहुत अच्छा है एन एक्स टू हंड्रेड। अगर आपका बजट है और 4K चाहिए तो बिल्कुल आंख बंद करके इस कैमरे को बाय कर सकते हैं। इस बजट में ये आने वाला बहुत अच्छा कैमरा है। उसके बाद 4K में ही आपका ट्रेवलिंग वगैरह का काम है, प्रोफेशनल कैमरा ही चाहिए, इतना ही सारे फीचर चाहिए, तो इतना ही बजट के अंदर यानी कि एक लाख बीस से एक लाख तीस हजार के अंदर आप ले सकते हैं N X eighty, N X eight zero. ये भी 4K कैमरा है, ये पंप कैमकॉर्डर है, यानी आपके हाथ में ही आ जाएगा ये ट्रेवलिंग वगैरह के लिए। बाकी सारे फीचर्स बहुत ही प्रोफेशनल हैं, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। बस एन एक्स टू हंड्रेड से थोड़ा सा छोटा है, जिनको ट्रेवलिंग वगैरह करना है या फिर जिनको छोटा कंपैक्ट कैमरा पसंद है वो लोग इसको बाय कर सकते हैं। बिल्कुल कंपैक्ट एंड लाइट वेट है ये। और उसके अलावा विशेष इसके अंदर हाइब्रिड फोकसिंग टेक्नोलॉजी आती है, यानी कि इसके अंदर बहुत ही फास्ट फोकस मिलता है आपको, बहुत ही फास्ट फोकस करता है अपने ऑब्जेक्ट पर। ये टच स्क्रीन, टच फोकस इसके अंदर आता है, जो कि किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप फोकस करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा इसके अंदर फैसिलिटीज मिल जाती है। इसके अंदर स्लो मोशन 120 फ्रेम पर सेकंड पर भी आप इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा 1000 फ्रेम पर सेकंड का सुपर स्लो मोशन ऑप्शन भी इसके अंदर मिल जाता है। तो कुल मिला जुला करके ये एक बहुत अच्छा कैमरा हो सकता है। और चूंकि ये पंप कैमकॉर्डर है तो इसको जो है आप गिम्बल पर भी सेट कर सकते हैं, यानी कि जिनको सिनेमैटिक्स वीडियोस वगैरह लेना होता है तो उनको गिम्बल की आवश्यकता पड़ती है, तो इसको आप गिम्बल पर भी सेट करके आप सिनेमैटिक्स वीडियो वगैरह शूट कर सकते हैं। तो यानी कुल मिला जुला करके एक ही कैमरे से बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ वर्क अगर आपको करना है उसके लिए one of the best camera हो सकता है एन एक्स एट्टी। आपको इसको बाय कर लेना चाहिए। उसके बाद अगर आपका बजट और भी ज्यादा है, डेढ़ से दो लाख रुपए का बजट है, तो आपके लिए हो सकता है सोनी का जेड नाइंटी फोर के कैमरा। ये एक बहुत ही हाई प्रोफेशनल का कैमरा है, लेकिन इसका साइज एन एक्स एट्टी के जैसा ही है। इसमें एक्स्ट्रा बेनिफिट्स की अगर हम बात करें तो इसके अंदर सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो एच डी आई पोर्ट मिलता है। यानी अगर आप मैरिज वगैरह में आप लाइव करते हैं, लाइव दिखा रहे होते हैं, या फिर प्लाज्मा वगैरह पर अगर आप लाइव कर रहे हैं मैरिज पार्टी वगैरह में या फिर किसी भी पार्टी में अगर आप लाइव ज्यादा करते हैं तो आपके लिए कैमरा बहुत अच्छा हो सकता है, क्योंकि बाकी के जो कैमरेज में जो ऑडियो वीडियो आउट होता है उसके अंदर क्वालिटी नहीं मिल पाती है, या फिर एच डी एम आई से आप लेकर के जाते हैं या उससे भी बेहतरीन जो ऑप्शन होता है वो एच डी आई ऑप्शन होता है जो कि इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो ज्यादा लाइव का काम जिनका होता है वो लोग मार्केट में सबसे ज्यादा जेड नाइंटी को ही प्रीफर करते हैं, जेड नाइंटी ही मार्केट में देखा जा रहा है। इसके अलावा ब्रॉडकास्ट से रिलेटेड जितने सारे फीचर होते हैं वो सारे के सारे फीचर इस कैमरे में मौजूद हैं जितने की जरूरत होती है। और उसके अलावा इस रेंज के अंदर आने वाला एक यही एक ऐसा कैमरा है जिसके अंदर 4K 60 फ्रेम पर सेकंड पर आप वीडियो को शूट कर सकते हैं, यानी कि आपकी वीडियो बहुत ही स्मूथ होने वाली है। बहुत ही प्रोफेशनल वीडियोस अगर आपको देना है तो आपको जो है जेड नाइंटी बाय कर लेना चाहिए। बहुत ही सुपर कैमरा है ये। तो दोस्तों ये थे सारे कैमरे आपके बजट के हिसाब से, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसके अंदर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट कैमरा हो सकता है प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। मैं भी जानना चाहता हूं कि आपके हिसाब से कौन सा कैमरा सही है।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।